Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे BYJU'S Assam T20 की, जो कि मैच होगा यहाँ पर Subansiri champs versus Dehing Patkai Riders के बीच में होने वाली मैच की। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे स्मॉल लीग में लेके जा सकते हैं, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ग्रैंड लीग में पिक कर सकते हैं, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा, उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते हैं एक बार, लास्ट में हमारी फैंटासी टीम देख लेते हैं एक बार कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे अवॉइड करके जा सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर कर लेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आपको यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि ये पूरी टूर्नामेंट इसी यूट्यूब चैनल पर कवर की जाएंगी। इसके साथ साथ आपको यहाँ से ई सी एस टी टेन के वीडियोज़ मिल जाएंगे। इसके साथ साथ यहाँ से ICC academy summer T twenty cup के वीडियोज़ मिल जाएंगे। तो सारे अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिलने वाले हैं। तो यूट्यूब चैनल को सबसे पहले आपको सब्सक्राइब करना है, साथ में telegram channel से जुड़ जाएगा, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको telegram channel पर मिलने वाली है। और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी टेलीग्राम का लिंक अटैच किया है। इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे तो टेलीग्राम में जाकर आपको सर्च करना है FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आपको सर्च करना है at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। तो सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको वहीं पर मिलने वाली है। बात करें इस मैच की तो ये मैच दोपहर में बारह बजकर तीस मिनट पर यहाँ से अमीगांव क्रिकेट ग्राउंड गुवाहाटी असम में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट यहाँ से बैटिंग फ्रेंडली पिच है, अच्छे रन बनते हैं। मैंने यहाँ से 140 मेंशन किया है, लेकिन 150 160 तक भी स्कोर बनता हुआ नजर आ सकता है। बाकी चेजिंग रिकॉर्ड में अभी तक 10 में से 6 बार पहले बैटिंग करने वाली टीम ने जीती, ऐसे 3 बार चेजिंग करने वाली टीम ने जीती। आंकड़े यहाँ पर पहले बैटिंग करने वाली टीम के ज़्यादा है, लेकिन आपको बता दूँ कि कल के दोनों ही मैच यहाँ से चेजिंग करने वाली टीम ने जीती थी, तो आंकड़े कभी भी उलट पुलट हो सकते हैं। तो, तो सबसे पहले बात करते हैं हम लोग यहाँ से टीम एसबीसी की। तो 3 में से एक ही मैच जीती अभी तक, 2 मैच हारती हुई आ रही है। ओपनिंग में ऐसे विशाल रॉय और उनके साथ ही ऐसे विशाल शाह दोनों ओपनिंग करवा रहे हैं। और यहाँ से इंपॉर्टेंस की बात करें तो आप लोग यहाँ से विशाल रॉय को ले लेके जा सकते हो, क्योंकि ये बैटिंग के साथ साथ कभी-कभी एक दो ओवर्स भी करवा लेते हैं, तो इनको आप लोग ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो। वैसे विकेट टेकिंग कैपेसिटी इतनी कुछ खास नहीं है, 18 मैचेस के अंदर भाई साहब ने अभी तक सिर्फ यहाँ से 7 विकेट निकाले हुए हैं, तो इनको डिफेंस में ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो। वैसे यहाँ से विशाल शाह को लेके जा सकते हो, पिछली 2 मैच के अंदर ऐसे 20-21 जैसे रन किए हुए, तो इनके ऊपर आप भरोसा करना चाहो तो कर सकते हो। वैसे ओवरऑल 20 की एवरेज, 14 मैच के अंदर एक सौ अठानवे विकेट रन किए हुए, बाकी ऐसे 16 विकेट भी निकाले हुए, तो कभी भी ऐसे 2 से 3 ओवर्स की गेंदबाजी करवा सकते हैं विशाल शाह, तो इनको ट्राई कर सकते हो। सुमित गाड़ी गांवकर ने पहली मैच के अंदर 53 रन किए, लेकिन पिछले दोनों मैच के अंदर इतना कोई खास नहीं किया, लेकिन ओवरऑल 92 की एवरेज ऐसे लिस्ट के अंदर है, तो इनके ऊपर भरोसा तो करना चाह भरोसा तो करना पड़ेगा हमें। और विकेट कीपिंग सेक्शन से दिखेंगे और हम लोग इनको ट्राई जरूर करेंगे। साहिल जैन पहले मैच के अंदर 68 रन एक विकेट, फिर यहाँ से 27 रन किए, लास्ट मैच के अंदर सिर्फ 5 रन कर पाए, लेकिन ओवरऑल जिस तरह से उनको शुरुआत की थी तो उस तरह से हम लोग इनके ऊपर भरोसा कर सकते हैं, इनको लेके जा सकते हैं। बाकी प्रत्युष बोरा ने लास्ट मैच के अंदर बैटिंग से नौ रन किए, ओवर्स नहीं करवाए। बाकी ओवरऑल तेईस मैच के अंदर उन्नीस विकेट है, करीबन तेईस ओवर्स तेईस की वजह से तीन सौ छियालीस रन है। इनको आप लोग डिफरेंस में जरूर ट्राई कर सकते हो। थोड़ा सा रिस्की टीम बनाते हो ऐसे चार मेंबर, पाँच मेंबर, ग्यारह मेंबर वाली, तो ऐसे प्रत्युष बोरा के ऊपर आप लोग रिस्क ले सकते हो। इवन मैं खुद अपनी टीम के अंदर इनको लेके जा सकता हूँ। बाकी अब्दुल अजीज ने पिछली दोनों मैच के अंदर विकेट निकाली है, इवन सेकंड लास्ट मैच के अंदर ऐसे थर्टी सेवन रन भी किए थे, तो इनके ऊपर पूरा भरोसा करेंगे। बात करें ऐसे मुख्तार हुसैन की, मुख्तार हुसैन की बात करो लास्ट मैच के हमको वन साइडेड विनिंग करवाने में काफ़ी अच्छी हेल्प की, बहुत ही कम सिलेक्शन था, I think ऐसे ग्यारह या बारह परसेंटेज सिलेक्शन था, लेकिन लास्ट मैच के अंदर हमारी टीम के अंदर जरूर हमने शामिल किया था छत्तीस रन और यहाँ से चार ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए दो विकेट्स निकाली थी। मेन प्लेयर यहाँ से अपनी टीम की तरफ से खेलता हुआ, जब यहाँ से मेन प्लेयर है के सी ए यानी कि केरला की तरफ से खेलता है और वहाँ पर स्टेट लेवल की मैचेस वगैरह खेलता रहता है, तो इनकी तरफ से आ, हम लोग अब एक बार फिर से इनको अपनी टीम के अंदर जरूर शामिल करेंगे। तो एज अ प्लेयर यहाँ से Mukhtar Hussain very important pick रहेंगे। इवन लास्ट मैच के अंदर बैटिंग से भी छत्तीस रन किए थे। आकाश छेत्री ने लास्ट मैच के अंदर एक ही ओवर्स की गेंदबाजी की, पहली मैच के अंदर एक विकेट जरूर मिली थी, तो इनको डिफरेंस में ट्राई कर सकते हो। पाँच मैच के अंदर ओवरऑल पाँच विकेट है। वैसे प्लेयर प्लेयर्स अच्छा है, बॉलर्स अच्छा है, कभी भी ऐसे एक दो विकेट निकाल सकता है। बाकी रंजीत माली ने पहली दो मैच के अंदर विकेट निकाली, लास्ट मैच के अंदर विकेट लेस रहे, ओवर सिर्फ एक ही करवाई, तो यहाँ से इनको भी आप लोग ट्राई कर सकते हो एज अ प्लेयर, यहाँ से अच्छा प्लेयर है, आगे भी आपको चार ओवर्स पूरी करवाता हुआ नजर आएगा। बाकी ऐसे Abir Chakraborty sorry Aninav Chaudhary as a player अच्छी पिक रहेगा, इनको जरूर लेके जाएगा। इवन मेरी टीम के अंदर जरूर रहेगा। रवि छेत्री को आप लोग ट्राई कर सकते हो। इवन पहली मैच के अंदर तो ज़्यादातर पब्लिक इनको कैप्टन या वाइस कैप्टन करती हुई आई थी, लेकिन हमें आपको बता दूं कि यहाँ से एज अ प्लेयर हमें लेके जाना है। और यहाँ से अबीर चौधरी बॉलिंग सेक्शन में बहुत सारे ऑप्शन है दोनों ही टीम के पास, तो यहाँ से कन्फ्यूजन तो होने वाली है। स्टार्टिंग ओवर्स में ऐसे एम हुसैन और आर छेत्री स्टार्ट करेंगे और डेथ ओवर्स में ऐसे एम हुसैन आर मली के साथ यहाँ से ए चौधरी डेथ ओवर्स में गेंदबाजी करते हुए नजर आएंगे। तो यहाँ से बात करूँ बेंच की, तो बेंच से अगर कोई भी खेलेगा तो इनके स्टैट्स आपको telegram channel पर मिलेंगे, तो जल्दी से जाके आपको telegram channel को ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको वहीं पर मिलने वाली है। बात करें ऐसे टीम डीपीआर की, तीन मैच के लिए तीनों ही मैच जीतती हुई आ रही है। अभी तक का इनका परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहा। ओपनिंग में ऐसे निबिर डेका और यहाँ से संदीप पॉल मजुमदार दोनों ने ओपनिंग किया, दोनों ही फेल रहे हैं। निबिर डेका आउट ऑफ फॉर्म चल रहे हैं, तो इनको स्मॉल लीग के अंदर हम लोग शायद पिक ना करें, लेकिन ऐसे संदीप पॉल की बात करूँ तो ये भी लास्ट मैच खेले लेकिन जीरो पे आउट हो गए, तो इनको भी लेने का कोई मतलब बनता नहीं। विजय गौतम ने लास्ट मैच के अंदर अठारह रन किए, वन डाउन खेले, लेकिन इससे पहले आपको बता दूं ये शायद आठवें या सातवें नंबर पर बल्लेबाजी करते थे, तो इनको डिफरेंस में ट्राई करना है। स्मॉल लीग के लिए शायद मैं ऐसे प्रीफर ना करूँ। बाकी विकास छेत्री वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, पिछली दो मैच के अंदर बंदे ने छः विकेट निकाली हुई है। बैटिंग से इतना कोई खास परफॉर्मेंस रहा नहीं अभी तक, हालांकि इनसे बैटिंग से भी आप उम्मीद कर सकते हो। तीन मैच के अंदर एट्टी फोर रन किए हुए हैं, तो इनके ऊपर भरोसा कर सकते हो। बाकी नासिरुल्लाह छः मैच के अंदर एक सौ तेरह रन करीबन उन्नीस के एवरेज से, और पिछले दोनों मैच के अंदर ठीक ठाक परफॉर्मेंस दे रहा है। विकेट कीपिंग सेक्शन से दिखेगा तो थोड़ा सा रिस्क लेना चाहो तो इनके ऊपर रिस्क ले सकते हो। बाकी निपिन डेका पिछली तीनों मैच के अंदर विकेट निकालता आ रहा है, यहाँ से टीम की कैप्टनशिप करवा रहा है। तो ऐसे एज अ प्लेयर ऐसे निपिन डेका को हम लोग जरूर लेके जाएंगे, यहाँ से इनको ट्राई करेंगे। बाकी ऋषभ दीपक लास्ट मैच खेले, लेकिन इनके ओवरऑल रिकॉर्ड्स तो आ, मिले नहीं, लेकिन अगर कोई अपडेट मिलती है और अगर आज की मैच खेलते भी है तो इनके अपडेट मैं आपको यहाँ से टेलीग्राम में करवा दूंगा, तो आप लोग यहाँ से टेलीग्राम से जुड़ जाएगा। और बात करें ऐसे सेंगलोंग रोंगपोई, पहली मैच के अंदर एक विकेट निकाले, दूसरी मैच के अंदर विकेट ले रहे, लेकिन बैटिंग से ग्यारह रन किए थे, तो इनको डिफरेंशियल में थोड़ा सा रिस्की खेलो तो इनको लेके जा सकते हो। बाकी अबीर चक्रवर्ती वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, ये मेरी टीम के अंदर जरूर रहेंगे। One of my best one of my favourite player इस टीम की तरफ से, तो ऐसे अबीर चक्रवर्ती को जरूर मैं लेके जाऊँगा। राजवंशी को ट्राई करिएगा, लास्ट मैच के अंदर एक विकेट निकाली, आगे भी आपको ओवर्स करता हुआ नजर आ सकता है। पी शाइकिया की लास्ट मैच के अंदर बैटिंग नहीं आई, हालांकि यहाँ पर मैंने ग्यारह नंबर पर मेंशन किया हुआ है, तो हालांकि बैटिंग नहीं आई तो फिर यहाँ से इनको मैंने मेंशन किया हुआ है, लेकिन I think कुछ प्रॉब्लम हुआ था यहाँ से, I think retired hurt जैसे कुछ हुआ था तो इनको दिक्कत आई थी। तो अगर अगली मैच शायद खेलेंगे नहीं, अगर खेलेंगे तो ये ऊपर से ही खेलेंगे, तो ये थोड़ा सा आपको ध्यान में रख के चलना है। इनको कुछ ना कुछ इंजरी ज़रूर हुई थी ऐसे प्रद्युमन साइकिया को। स्टार्टिंग में ऐसे ए चक्रवर्ती और डी राजवंशी स्टार्ट करेंगे और डेथ ओवर्स में यहाँ से बी छेत्री और डी राजवंशी यहाँ से स्टार्ट डेथ ओवर्स में गेंदबाजी करते हुए नजर आएंगे। तो ऐसे डी राजवंशी डेथ ओवर्स में गेंदबाजी कर रहे हैं तो इनके ऊपर भरोसा करना चाहो तो कर सकते हो। बाकी बेंच की बात करूँ तो बेंच से अगर कोई भी खेलेगा तो इनके स्टैट्स आपको टेलीग्राम में मिलेंगे, तो जल्दी से जाके आपको telegram channel को ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको वहीं पर मिलने वाली है। तो अभी के लिए देख लेते हैं हमारी फैंटासी टीम कौन सी रहेगी, कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे अवॉइड करके जा सकते हैं। तो बात करें ऐसे विकेट कीपिंग सेक्शन की तो एस गाड़ी गाँव का मैं लेके जा रहा हूँ, आप लोग चाहे तो ऐसे एन उल्ला को ले सकते हो, एट्टी फोर परसेंटेज सिलेक्शन है, तो आप लोग चाहे तो इनको भी ट्राई कर सकते हो। बाकी बैटिंग सेक्शन की बात की जाए तो एस जैन, एस जैन के साथ यहाँ से पी शाइकिया, देखो पी शाइकिया की बात करें तो लास्ट मैच खेलने आए नहीं थे, बैटिंग करने के लिए आए नहीं थे, मैंने आपको पहले बताया कुछ इंजरी इश्यू हो, होगा इनके साथ। तो ऐसे पी शाइकिया की जगह पर आप लोग ऐसे अगर ना खेले तो ऐसे एन डेका या फिर सी मोनी दास अगर खेलते हैं सामने वाली टीम से तो इनको लेके जा सकते हैं, या फिर ऐसे एस मित्तल खेलेंगे, अगर पी साइकिया नहीं खेलेंगे तो ऐसे एस मित्तल खेलेंगे तो इनको लेके जा सकते हो। ऑलराउंडर सेक्शन में ऐसे आर छेत्री और उनके साथ ही ऐसे ए अजीज कुरैशी को मैंने लिया हुआ है। यहाँ पर क्या ऑप्शन है, यहाँ से इतना कोई खास ऑप्शन नहीं है। प्रत्युष बोरा को आप लोग ट्राई कर सकते हो, ऐसे डिफरेंशियल वे में प्लेयर्स अच्छा है, कभी भी ऐसे बड़ा परफॉर्मेंस दे सकता है। बॉलिंग सेक्शन से ऐसे पांच बॉलर के साथ जाएंगे हम लोग, यहाँ से नूपुर डेका आएंगे, ऐसे अबिल चक्रवर्ती रहेंगे, ऐसे एम हुसैन रहेंगे, यहाँ से ए चौधरी रहेंगे और ऐसे बी छेत्री रहेंगे। यहाँ पर भी आप लोग ऐसे राजवंशी को ट्राई कर सकते हो किन की जगह पर, या ऐसे रवि छेत्री की जगह पर ऐसे राजवंशी को ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो। बाकी अभी के लिए मेरी टीम कुछ इस तरह से रह सकती है। देखो ज़्यादातर कैप्टन की सिलेक्शन की बात करूँ तो ऐसे एस जैन सबके कैप्टन रहने वाले हैं, लेकिन मेरा यहाँ से विकास छेत्री के साथ जाने का मन है तो मैं ऐसे विकास छेत्री को कैप्टन कर रहा हूँ। वाइस कैप्टन के तौर पर यहाँ से एस जैन है। बाकी ऑप्शंस की बात करूँ तो यहाँ से ए अजीज कुरैशी है, इनको ट्राई करेंगे। और बाकी बॉलर्स के ऊपर किसी के भी ऊपर आप रिस्क ले सकते हो, क्योंकि यहाँ से बॉलिंग सेक्शन से कोई भी बॉलर कभी भी ऐसे तीन से चार विकेट निकाल लेता है, तो इसके लिए हम लोग यहाँ से किसी भी बॉलर्स के ऊपर रिस्क लेना चाहे तो अपने अकॉर्डिंग ले सकते हो। बाकी अभी के लिए टीम कुछ इस तरह से रहेगी। कैप्टन की मैंने पहले बात बता दी, एस यहाँ से बी छेत्री कैप्टन और ऐसे एस जैन वाइस कैप्टन रहेंगे। अगर ऐसे पहली बैटिंग आती है तो एस गाड़ी गाँवकर को भी आप लोग ऐसे कैप्टन वाइस कैप्टन के तौर पर ट्राई कर सकते हो। बाकी अभी के लिए टीम कुछ इस तरह से रहेगी, याद रहेगी डेमो टीम है। फाइनल टीम आपको कहाँ पर मिलेगी तो फाइनल टीम आपको मिलेगी टेलीग्राम में फाइनल लाइनअप के बाद। तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक अटैच किया है। इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे तो टेलीग्राम में जाके आपको सर्च करना है FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आपको सर्च करना है at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। तो सिंपली आपको इसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको telegram channel पे मिल जाएगी। तो यहाँ अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को आपको लाइक और शेयर कर देना है, साथ ही में यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि आगे आने वाली और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिल जाएंगे। तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में एक नई सरप्राइज वीडियो के साथ। तब तक आप पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छा एनालिसिस करते रहो, अच्छी टीम बनाते रहो, अच्छी विनिंग करते रहो। तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।